Hello man, this is Sumit Kumar. I hope आप लोग बहुत अच्छा होंगे और बहुत अच्छा मैथमेटिक्स कर रहे होंगे। अब अ, क्योंकि नेट का एग्जाम आने वाला है, अब अ, कुछ दिनों में नेट का एग्जाम होगा, तो बहुत सारे स्टूडेंट उसके लिए मेहनत कर रहे हैं, मन लगा के मेहनत कर रहे हैं। किन्हीं का कोई सब्जेक्ट अच्छा है, किन्हीं का कोई सब्जेक्ट बुरा है, किसी का अप्लाइड में स्ट्रेंथ है, किसी का प्योर में स्ट्रेंथ है। तो मिला जुला के सभी लोग अपने तरीके से बेस्ट करना चाह रहे हैं। उसमें से क्या होता है, कभी कुछ सेक्शन के क्वेश्चन जिसमें आप बहुत अच्छे हैं या अच्छा होने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ एक दो क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जहाँ पर लोगों को बहुत दिक्कत होता है, बहुत ही ज्यादा दिक्कत होता है। उसमें से ये क्वेश्चन है, ये मैट्रिक्स स्पेस का सेक्शन। तो जनरली रियल के एग्जाम में, रियल तो वैसे भी बहुत लोगों के लिए एक सरदर्द सा होता है, उसमें जो मैट्रिक्स स्पेस का सेक्शन है ये मतलब अच्छे खासों के लिए सर, सरदर्द का काम करता है। तो हम लोग इस क्वेश्चन के थ्रू से कुछ ऐसा ही सीखने की कोशिश करेंगे कि कैसे इस टाइप के प्रॉब्लम को अप्रोच किया जाए, ताकि मैट्रिक्स स्पेस का अगर प्रॉब्लम कुछ हमारे एग्जाम में आता है तो हम उसको आसानी से ठंडे दिमाग से कर पाए बिना कुछ टेंशन लिए। ओके, तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करना है। तो ये जो पार्टिकुलर प्रॉब्लम है, ये जो प्रॉब्लम आपके सामने जो दिख रहा है, ये एनबीएचएम में आया हुआ प्रॉब्लम है। ओके, इसी बार का है, 2024 का। ठीक है, national board of higher mathematics. ठीक है, पीएचडी का जो टेस्ट होता है, राइट, पीएचडी के लिए जाते हैं या आई पीएचडी के लिए जाते हैं या स्कॉलरशिप्स के लिए आप यूज करते हैं, जो भी, तो उसका ये क्वेश्चन है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो let's first read out the question कि क्वेश्चन क्या है, then I talk about the solution. तो क्वेश्चन है कि R equipped with the standard matrix, R में जो स्टैंडर्ड मैट्रिक्स है और वहां पे दो नॉन एम्प्टी सबसेट दी गई हैं आर के। ठीक है, बोला कि अगर दोनों ही Closed है आर के तो क्या सम ऑल्सो Closed होगा, और दोनों ही डेंस है अगर आर में और साथ साथ उसमें से एक सेट ओपन है तो इंटरसेक्शन डेंस होगा क्या। ठीक है, तो क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। आर में यूजुअल मैट्रिक दिया गया है, वहां पर दो क्लोज सबसेट दी गई हैं, उन दोनों का सम Closed है क्या। फिर दो सबसेट दी गई हैं आर के, दोनों ही डेंस हैं और उसमें से एक सेट ओपन है, तो क्या वो इंटरसेक्शन डेंस होगा कि नहीं, ये क्वेश्चन है। और ये बहुत ही बेसिक अच्छा सा क्वेश्चन है और मैंने शायद इसका सॉल्यूशन पहले भी बातचीत करी होगी, लेकिन फिर से बहुत सारे लोगों ने, चूंकि एग्जाम नजदीक आ रहा है तो कुछ कुछ लोग क्वेश्चन इस पे भेज रहे हैं। हम लोग चलिए इसको देखते हैं कि कैसे इस क्वेश्चन को हम लोग अप्रोच करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं solution. And always start how to think, कैसे सोचें, क्या हमारा थॉट प्रोसेस हो to solve this kind of problem. Okay, तो पहला जैसा मैंने बताया कुछ चीजें आपके पास होनी चाहिए। यहाँ दिया हुआ क्या है कि आपके पास स्टैंडर्ड मैट्रिक है, तो थोड़ा सा रिकॉल कर लो कि क्या स्टैंडर्ड मैट्रिक होता है, right. So recall some basic facts.
अगर थोड़ा हम लोग बेसिक फैक्ट्स अपने रिकॉल कर लें तो भैया जो स्टैंडर्ड मैट्रिक होता है रियल नंबर में वो ये होता है modulus of x minus y for all x y belongs to R, ठीक है, ये मैट्रिक होता है। इस मैट्रिक के थ्रू से हम लोग डिस्टेंस टोपोलॉजी को जनरेट कर लेते हैं आर में। तो वहां पर अगर कोई सबसेट होता है, ए अगर सबसेट है आर का, राइट, तो उसके डेंसनेस के बारे में भी हम लोग बातचीत कर सकते हैं कि क्या डेंस होता है नहीं होता है, राइट। सारी चीजें हम लोग आराम से उस संबंध में देख सकते हैं कि क्या चीजें हैं नहीं है, किस टाइप की चीजें हो रही हैं, वो सब कुछ अब हम लोग देख सकते हैं। ओके, या तो ये है, तो चलिए हम लोग देखते हैं। ओके, सो ये सब चीजें आ गई, और साथ साथ एक दो चीज हम लोग थोड़ा सा और रिकॉल करना चाहें तो और भी बेसिक चीजें हम लोग रिकॉल कर सकते हैं कि ठीक है ये हुआ। और कोई सबसेट अगर आप देते हो ए आर का, राइट, तो उसका क्लोजर का क्या मतलब हुआ, ए इज Closed अगर उस सेट के सारे लिमिट पॉइंट्स उसी सेट के अंदर हो, राइट, जितने भी उसके लिमिट पॉइंट्स हो वो सब के सब ए के अंदर हो। ओके, और इस सबसेट को आप बोलोगे ना this A subset of R, इसको आप बोलोगे ओपन अगर इसके जितने भी इंटीरियर पॉइंट्स हैं और ये सेट ए ये खुद अपने बराबर हो जाए, इस सेट के जितने इंटीरियर पॉइंट्स हैं और ये सेट खुद बराबर होना चाहिए। ये अपना बेसिक डेफिनेशन है। तो आई होप ये सब सारी चीजें क्लियर हो। I am not suppose to discuss all that, but anyway तो ये सारी चीजें हो गई जिसको आपने किया होगा। ओके, तो चलिए अब इतना एज्यूम करके हम लोग आगे की तरफ एक क्वेश्चन का आंसर देने का कोशिश करते हैं कि क्या है नहीं है। ठीक, तो आपने दिया हुआ है दो क्लोज सेट्स, राइट। पहला आपने दिया है ए Closed है, बी भी Closed है, ठीक है। तो जैसे ही आप दो सेट्स को ऐड करोगे वो आपको एक नया सेट मिलेगा ए प्लस बी, ये डेफिनेशन हो गया। तो क्या यहाँ से ए प्लस बी का क्लोजर, क्या ये हम खुद ए प्लस बी हो सकता है या कुछ क्लोजर के लिए तो ही चाहिए, क्लोज होने के लिए ए प्लस बी क्लोज होना चाहिए। And this is in fact in general, in general it's not true. Okay, in general ये सारी चीजें ट्रू नहीं होती हैं। कोई सेट Closed है उसको आप ऐड करोगे set of two close close sets need not be closed, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल इसके बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, काउंटर एग्जांपल्स हैं, I mean you can look into it. For example जैसे सिंपली आपने लिया ए जेड, ओके, और बी अगर आपने ले लिया कुछ ऐसा, मतलब आइसोलेटेड सेट लो जिसका सारा पॉइंट आइसोलेटेड हो, ठीक है, कुछ भी वाई टाइम्स ना एन ले लिया, एन बिलोंग्स टू सेट, जिसको हम लोग थोड़ा शॉर्टकट में अच्छे से लिखें तो पाई सेट इसको बोलते हैं। तो दोनों के ही कोई भी लिमिट पॉइंट्स नहीं है, ना ही ए का कोई लिमिट पॉइंट है ना ही बी का कोई लिमिट पॉइंट है। ऐसा क्यों है, इसको थोड़ा बताना है क्यों भाई साहब ए और बी का कोई लिमिट पॉइंट नहीं है। ये दोनों ही Closed हो गए आपके, ठीक है, ए और बी दोनों ही Closed हो गए, so A and B are closed. लेकिन जब आप ए प्लस बी करोगे तो ये आ जाएगा आपका z plus phi of z, ठीक है, और ये कंडीशन आ जाएगी आपकी m plus phi of n, where ये m और n belongs to z। इसको थोड़ा अगर हम लोग गौर से देखें, गौर से देखें तो ये जो सेट है, ये जो अपना सेट आएगा, ये सेट, ये जो सेट आएगा, ये जो सेट आएगा, this set A plus B which is m plus phi of n, where ये m और n अपना belongs to z, this is not closed. बड़ा इंटरेस्टिंग प्रूफ है ये, क्यों ये क्लोज नहीं है, ठीक है। इनफैक्ट जब आप इसका क्लोजर लुकआउट करोगे, closure of this is equal to the full real number. In fact ये डेंस हो जाएगा आदमी, ठीक है। A plus B is not closed in R. A plus B का जब आप क्लोजर लोगे it's going to be a full set R. ऐसा क्यों है? इसके पीछे का बहुत सारा कुछ एल्जेब्रिक प्रूफ भी है, एनालिटिक प्रूफ भी है। आप ये प्रूफ कर सकते हो कि ये आ, कोई भी दो रैशनल नंबर लो, कोई भी दो रैशनल नंबर लो, ये आर वन और आर टू, इसके बीच में इस टाइप का m प्लस पाई एन आप इन्वोक कर सकते हो for some m pi n, and it's not that much big deal कि आप कर पाओ। बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत बेसिक तरीके से होता है ये चीज़ प्रूफ, तो आप आराम से इसको कर सकते हो। या सफिशिएंटली जीरो वन के बीच में दिखा दो कि इस टाइप के मेंबर्स आ रहे हैं, बिलोंग कर रहे हैं, तो जीरो वन में अगर वहाँ पे इंटरसेक्ट करके इसको डेंस दिखा दिया, then it's just a translation. ये कुछ एल्जेब्रिक प्रूफ भी है, उसके थ्रू से भी जा सकते हो। There are three four proofs you can easily work out in it, क्योंकि अब समय कम है, एग्जाम है, तो मैं बहुत ज़्यादा इस पे प्रूफ से भी नहीं जाऊंगा कि बेसिक तरीके से आपका चीज़ें अच्छे से हो जाएं तो बहुत अच्छी बात है। बट मैंने बताया दो तीन तरीके आपको भी बताए, उन दोनों ही तीन तरीके से आप इसको अप्रोच कर सकते हो और आंसर कर सकते हो, ठीक है। तो जो हमारा पहला ऑप्शन है कि दो क्लोज सेट्स हैं तो दोनों का सम Closed होगा, it's not true, so it's false option, ठीक है, ओके।
अब चलते हैं बाकी चीज पे। ओके, तो बाकी चीज पे देख लेते हैं कि क्या हाल चाल है, कैसा उनका है रवैया। सो दिस, अब आ जाते हैं कि आपने नेक्स्ट दिया हुआ है कि ए और बी डेंस है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। So well second option, A और बी डेंस है, तो डेंस का क्या डेफिनेशन है थोड़ा एक बार रिकॉल कर ले हम लोग, ठीक है। तो just recall quickly, well A is dense in R या इन जनरल मैट्रिक स्पेस में अगर ए का क्लोजर आर हो जाए, ठीक है। मतलब आर का हर मेंबर या तो ए का मेंबर हो या उसका लिमिट पॉइंट हो, ये दोनों दोनों चीजें हो। ऐसा अगर होता है तो दिस। अच्छा, ए क्लोजर आप लोग को पता होगा, it's A union A dash. देखो ये सारी चीजें मैं लिख रहा हूँ, अगर आप लोग इसमें कंफर्टेबल हो तो, तो बहुत अच्छी बात है। जो लोग अगली बार दिसंबर के लिए टारगेट कर रहे हैं उनके लिए मैं बोलूंगा कि थोड़ा सा कंफर्टेबल हो जाओ, इसे बहुत चीजें जरूरत होती हैं और इस पे कमांड जितना अच्छा रहे उतना अच्छा फायदा होता है, ताकि चीजें समझ में आती है। ए क्लोजर जो होता है वो ए यूनियन लिमिट पॉइंट होता है, ठीक है। तो ऐसे तो इतना करने के बाद हम लोग बाकी क्वेश्चंस का आराम से आंसर दे सकते हैं। सो ए इज डेंस, तो ए और बी डेंस दे रखा है, तो इसी का दूसरा मैं एक्सरसाइज देना चाहता हूँ। तो so so A is dense in R if and only if A intersection open set, ठीक है, this is going to be non empty for all open U in R, of course non empty open set. तो कोई भी सेट अगर आप देखना चाहते हो कि आर में डेंस है, if not if intersection U जो हो वो नॉन एम्प्टी होना चाहिए for all non empty open subsets in R. ये इक्विवेलेंट स्टेटमेंट है और इसको आप प्रूफ कर लोगे तो बहुत अच्छी बात होगी यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर जो बाकी जो दूसरा क्वेश्चन है, देखो क्वेश्चन का आंसर क्वेश्चन में छिपा हुआ है। यहाँ पर बी देखो आपने बताया है कि बी देखो यहाँ पर ओपन सेट दिया है, बी इज ओपन एरर, ये हिंट था कि इस क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करना है। क्वेश्चन का आंसर क्वेश्चन में ही है, बस आपको थोड़ा सा ठंडे दिमाग से चीजों को समझना है कि क्या गिवन है और हमको कैसे अप्रोच करना है, ठीक है। तो ये और ये धीरे धीरे प्रैक्टिस से आएगा। Okay, so well A is dense in this, अब आप इसको आराम से यूज कर लो, ठीक है। तो अब हमको प्रूफ करना है क्या कि आपने ए डेंस दे रखा है तो गिवन है, तो एक बार इसको थोड़ा स्पेस खाली कर लेते हैं ताकि हमारे पास जगह मिल जाए बहुत ज्यादा। सो ए इज डेंस ये आपने दे रखा है, राइट। सो गिवन क्या क्या है हमारे पास, ए डेंस है, बी भी डेंस है, और साथ ही साथ दे रखा है B is open, right. So B is open. तो यहाँ से क्लेम है क्या ए इंटरसेक्शन बी ये डेंस होगा क्या, ये आर में। तो इसके लिए क्या करते हैं, फॉर दिस एक ओपन सबसेट लेते हैं, U non empty open subset of R, और हमें ये प्रूफ करना होगा कि ये U intersection A intersection B ये जो सेट होगा ये नॉन एम्प्टी होगा, ये हमें प्रूफ करना होगा, करेक्ट एवरीवन, राइट। हमें करना क्या है, तो ये सारी चीजें करना होगा, ठीक है, वेरी गुड। तो इसको हम लोग देखते हैं कि कैसे इसको बढ़िया से हम लोग कर सकते हैं एंड, uh, ढंग से करना होगा, ठीक है। तो एक ओपन सेट, देखो आपने ओपन सेट लिया है, यू ओपन है, बी डेंस है, तो U intersection B non empty हो जाएगा, राइट। क्यों, बी इज डेंस, ये दिया हुआ है। अब साथ ही साथ बी भी आपको ओपन है, बी इज ऑल्सो ओपन, और intersection of two open set क्या होता है, ओपन होता है। That implies U intersection B, yes, U intersection B, तो U intersection B this is open, ये ओपन आ गया। तो इसका मतलब ये जो यू इंटरसेक्शन बी है ये ओपन सेट है, नॉन एम्प्टी है, तो इसके साथ इसका इंटरसेक्शन नॉन एम्प्टी होगा, राइट। क्यों, because A is dense in R, correct है। हाँ जी। तो क्या हमने किया, फिर से बता दे रहा हूँ। एक हमने नॉन एम्प्टी ओपन सबसेट उठाया आर का, बी डेंस है तो उसके साथ यू का बी का intersection U intersection B non empty होगा। बी ओपन दे रखा, अब ये यूज हुआ, एक open intersection of finite open set open होता है, तो यू इंटरसेक्शन बी ओपन है और नॉन एम्प्टी है। So you got U intersection B is open, and now because A is dense in R, so U intersection B intersection A ये नॉन एम्प्टी हो जाएगा। तो इसका मतलब को थोड़ा डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ से हम लोग जाएँ तो A intersection B this is non empty, so we have done it, तो प्रूव्ड हो गया, करेक्ट। हेंस थोड़ा सा अगर जगह बना ले, इसका मतलब जो हमने मान के चला था, सो दैट इम्प्लाइज या कि A intersection B intersection U this is non empty for all U non empty open subsets of R. So this imply A intersection B is dense in R. Correct? So ये ऑप्शन सही हो गया। तो ऐसे इस क्वेश्चन का अप्रोच करना है। क्लियर हुआ? बेसिक तरीके से, to show something is this, to show something is not this, आराम से कि क्या गिवन है, क्या हमें देना है। अब जो गिवन है उसको आप कैसे यूज करोगे। चलो ये क्वेश्चन आपने बार बार देखा होगा तो आंसर आपको आ गया होगा। आने वाले दिनों में मैं कुछ इस टाइप की वीडियोस लूंगा, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि जो ये क्वेश्चन अगर आपको पहली बार मिलता तो आप इसको कैसे अप्रोच करते हैं, कैसे आप सोचते हैं, ये बहुत मायने रखता है। और वो धीरे धीरे प्रैक्टिस से आता है ना। खाली ये नहीं कि मैंने ये किया है, मैंने ये कॉलेज से पढ़ाई करी है, मेरा ये बैकग्राउंड है, इससे बात नहीं बनता है। एट द प्रेजेंट आप क्या काम कर रहे हो, कितने अच्छे से कर रहे हो, इफेक्टिवली कर रहे हो, चीज़ों को सीख रहे हो, या वही एटीट्यूड में हो कि मेरा ये कॉलेज रहा है, मैंने यहाँ से करा है, उससे फिर आप डाउन ही जाओगे, उससे अच्छे नहीं हो सकते। तो इसीलिए देखो पहले अगर कुछ अच्छा हुआ है लाइफ में बहुत अच्छी बात है, अभी आप प्रेजेंटली कितना सीख रहे हो, दैट्स इंपॉर्टेंट। और उसमें लगता है कि हाँ एक मेंटरशिप गाइडेंस की जरूरत है, जिससे आपकी सोच में, आपकी थिंकिंग में, आपके मैथमेटिक्स पे एक इम्प्रूवमेंट ला सकती है और एक एग्जाम अच्छे से जा सकता है और चीज़ों को पढ़ते पढ़ते चेहरे में एक स्माइल आ सकती है, तो फिर आप यहाँ जुड़ सकते हैं। हमारे यहाँ ये रेगुलर बैचेस रहते हैं, आप मेल कर दोगे Noble Forum 05 पर, okay, so that we can contact you. समझ में आए? Okay, and enjoy the class. Next videos हम लोग इसी टाइप का और भी क्वेश्चंस लाएंगे। होप आप लोग सीखे होंगे बहुत कुछ और ये सारी चीज़ें। बस मेहनत करते रहिए चीज़ों के साथ और खूब सीखिए, मन लगा के सीखिए। ओके, मिलते हैं।